हेलो गाइज, कैसे हैं आप सभी लोग? तो आप सभी को मैं स्वागत करता हूं। आज मैं आपके लिए लाया हूं Carbonyl compound का रिएक्शन चल रहा है, उसका लेक्चर नंबर पाँच है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इस लेक्चर पाँच में आज क्या देखने वाले हैं, ठीक है। चलिए, तो आज फिर आज कीटोन और aldehyde पर ये लास्ट ये क्लास चल रहा है। इसके बाद हम कार्बोक्सिलिक एसिड पर रिएक्शन स्टार्ट करेंगे। तो सारे बच्चे कॉपी कलम उठा करके बैठिए सब कोई, और मेरे साथ कंसेप्ट भी सीखेंगे और क्वेश्चंस भी बनाएंगे, ठीक है गाइज। चलिए गाइज पूरे जोश के साथ स्टार्ट हो जाइए, ठीक। तो आज जो मैं आपको सिखाने वाला हूँ, और देखिए ध्यान से स्क्रीन पर ध्यान दीजिए, आज मैं आपको सिखाऊंगा टोलेंस रिएजेंट के बारे में। और आपको पता हो तो ये जान लीजिए कि टोलेंस रिएजेंट क्या होता है, ये aldehyde का रिएक्शन है, यानी ये aldehyde का टेस्ट होता है टोलेंस रिएजेंट, ठीक है। टोलेंस रिएजेंट aldehyde का टेस्ट होता है, यानी अगर आपके पास हाइड्रोकार्बन्स, ईथर, कीटोन्स और भी कोई अल्कोहल्स हो और साथ में aldehyde डाल दे, ठीक बेटे, साथ में aldehyde डाल दे, तो पता क्या चलेगा कि सारे रिएक्शंस फेल कर जाएंगे। सिर्फ aldehyde वाला जो टेस्ट ट्यूब होगा इसमें रिएक्शन हो जाएगा और क्या दिखाई देगा आपको, सिल्वर मिरर दिखाई देगा। क्या देखा, सिल्वर मिरर, चमकता हुआ सिल्वर मिरर टेस्ट ट्यूब में दिखाई देता है। तो टोलेंस रिएजेंट aldehyde का टेस्ट होता है, ठीक बेटे, आई बात समझ में, ठीक है। अब चलिए कैसे क्या होता है बात को समझिए। तो जो टोलेंस रिएजेंट होता है ये आपका एक डाइल्यूट सॉल्यूशन है। किसका डाइल्यूट सॉल्यूशन है? सिल्वर ऑक्साइड का एक्वस अमोनिया में, ठीक है बेटे। एक्वस अमोनिया में जब आप ये देखिए, ये आपका है सबसे पहला जो रिएजेंट हुआ क्या है, सिल्वर ऑक्साइड, इसमें अमोनिया डाल दिया। और सेकंड में क्या है, एच थ्री ओ प्लस, यानी ये डाइल्यूट आपका डाइल्यूट सॉल्यूशन है सिल्वर ऑक्साइड का, ठीक है बेटे। जब आप डालोगे इसको aldehyde पर, तो aldehyde का ये aldehyde क्या होगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। किसमें कन्वर्ट होगा बेटा, कार्बोक्सिलिक एसिड में ये कन्वर्ट हो जाता है। इस बात को याद रखिएगा, सिर्फ aldehyde ही आपको टोलेंस के साथ रिएक्शन देगा, क्योंकि टोलेंस काफी माइल्ड वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ठीक है, इसलिए आपको aldehyde ही देगा, बाकी दूसरा Carbonyl compound इस रिएक्शंस को नहीं देगा। आशा करते हैं इस बात को आप समझ पाए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रोडक्ट क्या है, तो shiny mirror of metallic silver बनेगा और साथ में कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा। मैंने नोट में लिखवा दिया आपको कि हाइड्रोकार्बन रिएक्ट नहीं करता है, एस ईथर रिएक्ट नहीं करेगा, कीटोन्स रिएक्ट नहीं करेगा, इवन अल्कोहल भी रिएक्ट नहीं करता है, ठीक है बेटे, क्लियर है, कोई किसी को दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमने यहाँ दे रखा है मैकेनिज्म। अब देखो कैसे ये aldehyde से कैसे रिएक्शंस करेगा, इस बात को समझो। देखो ये हमने aldehyde लिया, aldehyde पर डाल दिया Tollens रिएजेंट, ये होता है इसका डाई अमोनियम सिल्वर, इसका एक सॉल्ट है, ठीक है। चलो इस पर हमने अल्कोहल डाल दिया, थ्री मॉलिक्यूल्स OH ग्रुप का है, जो यहाँ पर आपको ये डाइल्यूट वाटर से आएगा, ठीक है। इस पर पानी डाल दिया। अब क्या होगा, ये सिल्वर देखिएगा आप, ये सिल्वर प्लस है, तो ये सिल्वर प्लस किसमें कन्वर्ट हुआ, सिल्वर मेटल में कन्वर्ट हो गया। मतलब यहाँ पे चार्ज था, अभी अनचार्ज हो गया, मतलब क्या हुआ, इसका रिडक्शन हो गया। बड़ा ध्यान से सुनिए, बड़ा मजा आएगा आपको। इसका क्या हुआ, रिडक्शन हो गया। तो जब इसका रिडक्शन हुआ तो किसी का तो ऑक्सीडेशन हुआ होगा, हाँ, यहाँ aldehyde का क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया। कैसे हमने कैसे जाना कि aldehyde का ऑक्सीडेशन हुआ, ऐसे जाना, यहाँ पर CO था, यहाँ भी CO है, लेकिन यहाँ हाइड्रोजन हट करके एक ऑक्सीजन माइनस चार्ज यहाँ पर आ गया, ठीक है। मतलब यहाँ पर एक एक्स्ट्रा ऑक्सीजन का एडिशन हो गया, इसलिए हो गया ऑक्सीडेशन। साथ में चार अमोनिया बाहर निकल गया और दो वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल गया। इस बात को याद रखिएगा कि Tollens रिएजेंट सिर्फ aldehyde के साथ रिएक्शन देता है। क्लियर है बेटे, किसी को कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत होगा लिख के रखना, डाउट से हमें समझा देंगे, ठीक है बेटे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कुछ मैंने और भी बहुत सारा ऑक्सीडेशन रिडक्शन लिया है, इसका प्रोडक्ट आपको याद रखना है। पहला क्या है, जब aldehyde पर हाइड्रोजन क्रोमेट डालोगे तो ये आपका एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा, C double bond O O H में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, इसको याद रखिएगा। फिर आप अगर ध्यान, स्क्रीन, सबको स्क्रीन पर ध्यान दीजिए, अगर आप aldehyde पर डालोगे raney nickel, क्या करेगा इस aldehyde को, इस CO को कन्वर्ट कर देगा C H two O H में, यानी आपको प्राइमरी अल्कोहल बना के दे देगा बेटा, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत किसी को नहीं है, बात सबको समझ में आ रही है, आगे बढ़ते हैं। अगर आप कीटोन पर भी डालेंगे raney nickel तो क्या होगा, आपको सेकेंडरी अल्कोहल बना करके ये दे देगा। इस बात को ध्यान रखिएगा, कीटोन से बनेगा सेकेंडरी अल्कोहल और aldehyde से बनेगा प्राइमरी अल्कोहल, ठीक है बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन जो याद रखना, कभी-कभी क्वेश्चन पूछ देता है, देखिए क्या है। एक मैंने ये सबस्ट्रेट लिया, इस पर कीटो ग्रुप है, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, इस पर एक कीटो ग्रुप है और ये देखो इस पर, इस पर एक अल्कीन ग्रुप है, ठीक है। जरा ध्यान से देखना, मजा आएगा। इस पर सोडियम बोरोहाइड्राइड पहले डाल दो, अब बाद में वाटर डालो। क्या करता है सोडियम बोरोहाइड्राइड, ये सिर्फ कीटोन वाले पार्ट को अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है, लेकिन इस अल्कीन को टच नहीं करता है, यानी अल्कीन क्या है, रिमेन्स अनरिएक्टिव। क्या है? रिमेन्स अनरिएक्टिव। याद रखना, जब भी डबल बॉन्ड दे दिया और साथ में एक कीटोनिक ग्रुप दे दिया तो क्या होगा? सिर्फ कीटोन रिड्यूस होगा, डबल बॉन्ड कभी भी सोडियम बोरोहाइड्रेट से रिएक्शन नहीं दिखाएगा। इस बात को याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है बेटे, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, मैंने सोचा कि डाल लेता हूं अगर कहीं पेपर में आ जाए। ये रिएक्शन ये है कि हमने यहां लिया है कीटोन, कीटोन लो या aldehyde लो, ठीक है। तो कीटोन या aldehyde पर आपको पता है अल्फा कार्बन होता है, जैसे ये कीटोन है, कीटोन का अल्फा कार्बन ये है, अल्फा कार्बन ये है। इसी तरह अगर आप aldehyde ले लोगे तो ये क्या हो जाएगा? अल्फा कार्बन। तो यहाँ पे एक नया मैंने लिया है रीएजेंट, LDA और Enamine फॉर्मेशन। इन दोनों के तरीके से क्या होता है कि इस कीटोन के अल्फा कार्बन पर आप कोई भी एल्काइल ग्रुप ऐड कर सकते हो, ठीक है, या आप, आप एसाइल ग्रुप ऐड कर सकते हो, ठीक है। ठीक उसी प्रकार Enamine में भी अल्काइल और एसाइल ग्रुप आप ऐड कर सकते हो। तो ये जो रिएक्शन है इसमें हम LDA को इस्तेमाल करके और Enamine को इस्तेमाल करके कीटोन और aldehyde के उसके अल्फा कार्बन पर हम या तो अल्काइल ग्रुप जोड़ सकते हैं या एसाइल ग्रुप जोड़ सकते हैं, बड़े आसानी से और अच्छा अमाउंट में प्रोडक्ट बना सकते हैं। क्या यहाँ तक आपको समझ में आ गया? कोई दिक्कत तो आपको नहीं है? अगर दिक्कत हो लिख के रखिएगा, डाउट सेशन में बता देंगे। ठीक बेटे, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब समझते हैं पहला मेथड LDA यूज करके कैसे अल्फा कार्बन पर अल्काइलेशन या Acylation करेंगे। ठीक है, चलिए सबसे पहले यही जान लीजिए LDA का फुल फॉर्म क्या है। इसका फुल फॉर्म है लिथियम डाई आइसोप्रोपाइल अमाइड। ठीक है, इस LDA को डाला आपने, आप किसी भी कार्बोनिल पर, इस LDA को किसी भी कार्बोनिल ग्रुप पर डाल दीजिए, वह कीटोन हो, एस्टर्स हो या नाइट्राइल हो, क्या करेगा उसको, उसको कन्वर्ट कर देगा, अल्फा अल्काइलेटर प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, अब उस रिएक्शंस पर जाने से पहले जिसमें यहाँ दे रखा है, ये LDA आया, LDA ने क्या किया, इस अल्फा कार्बन पर एक हाइड्रोजन था, इस हाइड्रोजन को चुरा लिया, ये बन गया अनायन, दिस बिकम्स अनायन। अब ये जो अनायन बना ना बेटा, ये अनायन बाद में आपको यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल से रिएक्शंस कर सकता है। इसको आगे दिखाएंगे, अभी बस यही समझो कि LDA बना कैसे, ये समझो। देखो LDA बनाने के लिए क्या करोगे, एक डिस, एक डाई आइसोप्रोपाइल अमाइन ले लो। देखो यहाँ एमीन एनएच है, तो नाइट्रोजन पर तीन बॉन्ड बनता है, आप सबको पता है तीन बॉन्ड बनता है नाइट्रोजन पर, एक बॉन्ड तो हाइड्रोजन बना लिया, बचा दो बॉन्ड। इस दो बॉन्ड पर मैंने क्या किया, आइसोप्रोपाइल डाल दिया। क्या डाला, आइसोप्रोपाइल दोनों बॉन्ड पर डाल दिया। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। ये बन गया डाई आइसोप्रोपाइल अमाइन। ठीक है, चलो इस पर डाल दिया लिथियम ब्यूटाइल लिथियम डाल दिया। ठीक है, और साथ में टेट्राहाइड्रोफुरान नाम का एक सॉल्वेंट डाल दिया और माइनस सेवेंटी एट डिग्री सेल्सियस पर इसको हीट कर दिया। क्या यहाँ तक बात समझ में आई? किसी को कोई दिक्कत नहीं है? चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या होगा, यहाँ से ये जो ब्यूटाइल, जो ब्यूटाइल जो यहाँ से अनायन बनेगा, ये अनायन इस अमोनिया से एक हाइड्रोजन चुरा लेगा और यहाँ लिथियम जाके बैठ जाएगा और इसका नाम पड़ जाएगा लिथियम। चूंकि यहाँ पर डाई आइसोप्रोपाइलामाइड है इसलिए बन गया लिथियम डाई आइसोप्रोपाइलामाइड यानी LDA। अगर आप ध्यान से देखेंगे LDA को, ध्यान से अगर आप LDA को देखो तो इस नाइट्रोजन पर आपका एक नेगेटिव चार्ज है। क्या है आपका नाइट्रोजन पर नेगेटिव चार्ज है और ये नेगेटिव चार्ज दो दो आइसोप्रोपाइल ग्रुप से हिडन है, ठीक है। हाँ, इनका यहाँ पर प्लस आई इफेक्ट भी हो रहा है, इस कारण से LDA आपका एक गुड बेस बन जाता है, लेकिन आपका ये वीक न्यूक्लियोफाइल है। क्यों वीक न्यूक्लियोफाइल है? क्योंकि ये ग्रुप में बहुत बड़ा है, इसका साइज बड़ा है। आपको पहले मैं समझा भी चुका हूं इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल के लेक्चर्स में कि जब भी कोई बेस बहुत बड़ा है, बल्कि है, तो उसकी बेसिसिटी बढ़ जाती है क्योंकि उस पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगा, लेकिन चूंकि साइज बड़ा है इसलिए उसकी न्यूक्लियोफिलिसिटी घट जाएगी क्योंकि न्यूक्लियोफाइल कार्बन सेंटर पर अटैक करता है। लेकिन अगर किसी न्यूक्लियोफाइल का नेगेटिव चार्ज अगर हाइड हो जाए, चाहो तो उसे बड़े बड़े ग्रुप घेर ले, तो उसके लिए मुश्किल होता है किसी भी इलेक्ट्रोफाइल पर अटैक कर पाना। क्या ये बात समझ में आई? कोई दिक्कत नहीं, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सारी बात मैंने लिख रखी है। अब जब LDA बन गया तो चलो अब रिएक्शन कराते हैं, आगे बढ़ते हैं। ठीक बेटे, कोई डाउट हो लिख कर रखना, बताएंगे डाउट सेशन में। अब क्या करना है, मैंने यहां लिया साइक्लोपेंटानॉन ले लिया, साइक्लोपेंटानॉन, ये है आपको साइक्लोपेंटानॉन। इस पर डाला LDA THF में। ये LDA करता क्या है, इस पर अल्फा कार्बन है, इस अल्फा कार्बन पर दो हाइड्रोजन है, क्योंकि LDA आपका बेस है तो बेस क्या करेगा, इस हाइड्रोजन को ट्रैप कर लेगा, और जैसे ट्रैप करोगे H plus लेकर भाग जाओगे तो क्या बनेगा, यहाँ नेगेटिव चार्ज आ गया। ठीक, यहां तक क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। अब हम कराएंगे इस पर अल्काइलेशन कराते हैं, यानी हमने क्या किया यहाँ पर, यहाँ पर मैंने क्या ले लिया, इथाइल ब्रोमाइड ले लिया। क्या ले लिया, इथाइल ब्रोमाइड ले लिया। ये आपका प्राइमरी एल्काइल हैलाइड है। अब क्या होगा, ये नेगेटिव चार्ज इस CO के साथ रेजोनेंस कर जाएगा, तब बन गया, ये बन गया एनोलेट। क्या बन गया, इनोलेट। कैसे बना इनोलेट, तो ये आपका अल्कीन, ये हो गया ऑक्सीजन, तो बन गया इनोलेट। अब क्या होगा, इस इनोलेट पर जो ऑक्सीजन पर जो नेगेटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज वापस आएगा, इस बॉन्ड को खोलेगा और इस अल्काइल हैलाइड को अटैक करके ब्रोमीन निकाल देगा। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, कोई किसी को दिक्कत नहीं हो रहा है। आगे बढ़ते हैं, जरा आप ध्यान देंगे ये रिएक्शन SN2 follow करता है क्योंकि अल्काइल हैलाइड के बैक साइड से रिएक्शन हो रहा है। अगर SN2 follow करेगा तो आपको पता होना चाहिए प्राइमरी अल्काइल हैलाइड और मिथाइल ब्रोमाइड अगर रहेगा तो बहुत अच्छा यील्ड मिलेगा इस रिएक्शंस में, बहुत बेटर तरीके से रिएक्शन आगे बढ़ेगा। तो क्या हुआ, जैसे अटैक किया आपको बन गया इथाइल साइक्लोपेंटानोन बन गया, साथ में ब्रोमाइड आयन बाहर निकल गया। क्लियर हुआ, कोई किसी को दिक्कत नहीं है, सारी बातें क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जो बात बोला सारी बातें यहाँ लिखी गई है स्टेटमेंट में, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमने तो अल, जिस तरह अल्काइलेशन किया उसी तरह Acylation भी होता है। अब तो LDA काम हो गया। अब हम एक Enamine, Enamine इंटरमीडिएट के थ्रू कैसे हम किसी कीटोन के अल्फा कार्बन या aldehyde के अल्फा कार्बन से रिएक्शन कराएंगे, इस बात को अभी देखिए। सबसे पहला काम क्या होगा कि हम किसी aldehyde या कीटोन पर आप एक सेकेंडरी एमीन ले लीजिए, सेकेंडरी एमीन, और यहाँ पर जो सेकेंडरी एमीन लेते, लेते हैं इस रिएक्शन कराने के लिए उसका नाम है पायरोलिडीन। तो पायरोलिडीन ले लीजिए, पायरोलिडीन ले लीजिए, ठीक बेटे, कोई दिक्कत नहीं है। इस पायरोलिडीन को इस कीटोन या aldehyde से रिएक्शन कराएंगे तो आपको इस टाइप का रिएक्शन का आपको एक प्रोडक्ट बनेगा जिसका नाम है Enamine. आपको याद रखना है, ठीक है, सॉरी गाइस, आपको Enamine याद रखना है, ठीक है बेटे। अब तो Enamine आपका बन गया। अब इस Enamine पर एक बार अल्काइलेशन कराएंगे और दूसरी बार Acylation कराएंगे और दोनों का मैकेनिज्म आपको दिखाएंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले मैं दिखाता हूं आपको इस Enamine पर Alkylation कैसे करते हैं। यहां तक क्लियर है, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। आगे हम बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। नीचे सारे बच्चे स्क्रीन पर ध्यान दीजिए। हमने लिया यहाँ पर साइक्लोहेक्सानोन, इस पर डाल दिया पायरोलिडीन, साथ में डाला कैटालिटिक हाइड्रोजन, क्या बन गया Enamine. यहां तक क्लियर हुआ, बातें समझ में आ रही है, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए, अब जरा ध्यान से ध्यान लगाइए Enamine पर। अब क्या हुआ, इस नाइट्रोजन पर एक लोन पेयर है, ये लोन पेयर, क्योंकि ये लोन पेयर और यहाँ जो डबल बॉन्ड है दोनों क्या है, कॉन्जुगेट में है, तो रेजोनेंस करेगा, डबल बॉन्ड वापस आएगा, ये बॉन्ड खोलेगा और खोल करके मिथाइल ब्रोमाइड को बैक से अटैक कर देगा और ब्रोमीन निकाल देगा। तो क्या हुआ, मिथाइल इस कार्बन पर अटैक हो गया और इस पायरोलिडीन के नाइट्रोजन में प्लस चार्ज आ गया। यहां तक दिक्कत नहीं है, क्लियर है। आगे हम बढ़े, चलिए अब क्या होगा, इस पर मैंने एसिड हाइड्रोलिसिस किया। क्या किया, एसिड हाइड्रोलिसिस। जैसे ही आप करोगे एसिड हाइड्रोलिसिस क्या होगा, ये जो पायरोलिडीन जो ऊपर लगा हुआ है ये टूट जाएगा और टूट करके यहाँ ये बाहर निकल जाएगा और इसके बदले यहाँ पर एक वापस कीटोन आ जाएगा। मतलब आपने साइक्लोहेक्सानोन से चला था, वही साइक्लोहेक्सानोन बना, लेकिन मिथाइलेटेड फॉर्म में बना। This is methylated cyclohexanone बन गया। क्लियर है बेटा, कोई दिक्कत नहीं। आगे हम बढ़े, चलिए इसी रिएक्शन को मैंने ओवरऑल लिखा है कि सबसे पहले डालो सेकेंडरी एमीन, उस पर डाल दो कैटालिटिक हाइड्रोजन, फिर डालो मिथाइल ब्रोमाइड और लास्ट में डालो एसिड हाइड्रोलिसिस। तो ये होना चाहिए सीक्वेंस ऑफ रिएक्शन, तीनों को मिक्स मत करना। पहले सेकेंडरी एमीन, फिर साथ में कैटालिटिक हाइड्रोजन, वह काम हो गया, फिर डालो मिथाइल ब्रोमाइड, उसका काम चला गया, फिर डालो एसिड हाइड्रोलिसिस। तो इस सीक्वेंस में रिएक्शन चलता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़े। इस तरीके से आपको मिलेगा मिथाइलेटेड साइक्लोपेंट, ये साइक्लोपेंटानोन दिखाया, हाँ पेंट, यहाँ मैंने हेक्सान, हेक्सानोन लिया है, इसने पेंटोन दिखाया है, सॉरी यहाँ पर, हाँ ये तो ठीक है, ये रिएक्शन ठीक है, यहाँ पे इसने मिथाइल साइक्लोहेक्सानोन बना दिया, ठीक है बेटे। आगे हम बढ़ते हैं, कोई भी दिक्कत होगा आप लिख के रखना कमेंट सेक्शन में, या आप लिख के रखना मैं डाउट सेक्शन में बता दूंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम इस Enamine पर क्या करेंगे, Acylation कराएंगे। सेम मैकेनिज्म है, डिफरेंस क्या है, हमने वहां लिया था मिथाइल ब्रोमाइड, हमने यहाँ ले लिया एसिड क्लोराइड ले लिया, क्या ले लिया, एसिड क्लोराइड ले लिया, ठीक है बेटे, क्या लिया, एसिड क्लोराइड ले लिया, ठीक है। इसमें आप देखेंगे एसिड, एसिड क्लोराइड में आप देख पाएंगे ये जो ग्रुप होता है, ये ग्रुप, इसी को बोलते हैं एसाइल, ठीक है बेटा। Enamine बनेगा पता है, वापस ये बॉन्ड आएगा, ये बॉन्ड खुल करके इस कार्बन पर अटैक करेगा, क्योंकि ये कार्बन क्या है, इलेक्ट्रोफिलिक है, ये बॉन्ड खोल देगा, ये बन गया इंटरमीडिएट। यहां तक क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ते हैं। अब ये ऑक्सीजन पर जो चार्ज है ये स्टेबल नहीं है, ये चार्ज वापस आएगा, क्योंकि क्लोरीन क्या है यहाँ पर, क्लोरीन यहाँ पर आपका लिविंग ग्रुप है, ये क्लोरीन बाहर निकल जाएगा और आपको क्या बन गया, एसाइलेटेड Enamine बन गया, ठीक है। लेकिन हमें तो चाहिए साइक्लोहेक्सानोन चाहिए, तो क्या करोगे, एसिड हाइड्रोलिसिस करो, ये ग्रुप टूट के बाहर निकल जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा कीटोन ग्रुप, ये बन गया एसाइलेटेड साइक्लोहेक्सानोन बन गया, ठीक बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपने क्या समझा, आपने ये देखा कि LDA और Enamine ये एक जस्ट माध्यम है, ये एक माध्यम है, this is medium. इस मीडियम के आधार पर आप किसी भी साइक्लोहेक्सानोन या आप किसी भी aldehyde ग्रुप के इस अल्फा कार्बन पर क्या कर सकते हैं, या तो मिथाइल अल्काइल ग्रुप जोड़ दीजिए या आप एसाइल ग्रुप जोड़ दीजिए, ठीक है। तो इस LDA और Enamine का यही पर्पस है कि इन aldehyde, इन aldehyde या कीटोन के अल्फा कार्बन पर आप क्या करेंगे, आप या तो अल्काइल ग्रुप या आप एसाइल ग्रुप जोड़ देंगे, यही काम इसका है। क्या यहां तक सारी बातें क्लियर है? कोई भी किसी को दिक्कत होगा लिख के रखना, डाउट सेशन में समझा देंगे। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है, बट कुछ मैंने सेट सब क्वेश्चन रखे हैं आपके प्रैक्टिस के लिए। आपको मैं एक मिनट का समय देता हूं, सारे बच्चे इस क्वेश्चन को नोट डाउन करो कॉपी में अभी का अभी। आपका टाइम स्टार्ट हो चुका है, स्टार्ट कीजिए, अभी के अभी स्टार्ट करिए, ठीक है बेटा, अभी के अभी। चलिए जल्दी कीजिए सारे बच्चे।
सारे बच्चे फटाफट इस क्वेश्चन को नोट डाउन कीजिए। जो मैंने पढ़ाया है उसी पर आधारित आपको क्वेश्चन पूछा गया है, कोई बाहर से क्वेश्चन नहीं आया है। आशा करता हूं अब तक आपने उतार लिया होगा क्वेश्चन को। जल्दी से जल्दी से कॉपी डाउन कीजिए, जल्दी से गाइस कॉपी डाउन कर लीजिए। आशा करता हूं आपने कॉपी डाउन कर लिया हुआ और प्रोडक्ट भी निकाल लिया हुआ। डाउट सेशन में चेक करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये रहा second question, this is second question. सभी नीट के पेपर में आया हुआ सवाल है। ये आपका एम्स में आया था, ये आपका एम्स जो एग्जाम लेती है उसके पेपर में आया था। इसमें थोड़ा वक्त देते हैं, उतार लीजिए, जल्दी से उतारिए सारे बच्चे, उतार लीजिए। या आप अगर जो बच्चे आप जो बच्चे देख रहे हैं मोबाइल पर देख रहे हैं ना, वे स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ताकि इस लेक्चर के बाद में 10 मिनट के अंदर आप इसका आंसर निकाल लेंगे। ठीक है बेटे, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं अपने मोबाइल में, क्योंकि आजकल टेक्नोलॉजी बढ़ा हुआ है, लोग स्क्रीनशॉट भी ले लेते हैं। अब आशा करता हूँ आपने उतार लिया होगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। ये है क्वेश्चन नंबर 3। क्या है ये क्वेश्चन नंबर 3 है? ये नीट 2015 का पूछा हुआ सवाल है। नीट 2015 में इस सवाल को पूछा गया था। इस टाइप का सवाल मैं बना, बनवा चुका हूं क्लास में, इसको नोट डाउन जल्दी से कर लीजिए और बना कर रखिएगा। डाउट सेशन में आते ही पूछेंगे आप लोगों से। जल्दी से नोट डाउन कीजिए। C six H five C H double one C H C H two है, फिर एच बी आर से अटैक किया तो क्या बनेगा, फटाक से बना लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन नंबर 4 है आपके स्क्रीन पर। सवाल ये कहता है इसमें कौन सा, 4 में से कौन सा सबस्ट्रेट है जिसको, जिसका ओजोनोलाइसिस करोगे तो ये दिया हुआ कंपाउंड का स्ट्रक्चर आपके सामने बन के तैयार हो जाएगा। ओजोनोलाइसिस आपको पढ़ा चुका हूं, आपको आना चाहिए। ठीक है, चलिए क्वेश्चन को जल्दी कॉपी डाउन कीजिए, जल्दी से सारे बच्चे कॉपी डाउन कर लो।
आशा करता हूँ कॉपी डाउन कर लिया हुआ और स्क्रीन शॉट भी ले लेना जिसको मन होगा, ताकि 10 मिनट के अंदर क्वेश्चन बना सके इसके बाद, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी के साथ लेक्चर समाप्त होता है। जिनको अच्छा लगा होगा और क्वेश्चन बना पाए होंगे, कंसेप्ट क्लियर हो पाया होगा, तो वीडियो को लाइक कर देना, नए बच्चे सब्सक्राइब कर लेना, चैनल की घंटी बजा देना ताकि आपको सारा नोटिफिकेशन मिल जाए। एक लाइक तो बनता है, या इतनी मेहनत करता हूँ आपके लिए, एक लाइक बनता है, ठीक है बेटे। चलिए बाय, टाटा, अलविदा, फिर मिलते हैं 10 मिनट के बाद। Bye, take care.